Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 15 और 16 जुलाई के एग्ज़ाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, हाल ही में चीन का कौन सा मालवाहक रॉकेट विफल हुआ है? ऑप्शंस हैं Kuaizhou 11, Mao one, Long March one, Tianzhou. तो हाल ही में चाइना का क्यूझू 11 मालवाहक रॉकेट को अपनी पहली उड़ान के दौरान विफलता का सामना करना पड़ा। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए कुइझू वो 11 सही है। इस रॉकेट को जिकुआन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से लॉन्च किया गया था। रॉकेट को लो अर्थ और सन सिंक्रोनस ऑर्बिट सैटेलाइट का लॉन्च करने के लिए डिज़ाइन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे फुटबॉल क्लब मोहन बागान द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट से सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शंस हैं प्रणब गांगुली, मनोरंजन पोरेल, अशोक कुमार या ये तीनों। तो अभी अशोक कुमार को स्थापना दिवस के अवसर पर फुटबॉल क्लब मोहन बागान द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। प्रणब गांगुली और मनोरंजन पोरेल जो कि एक एथलीट हैं, इन्हें अशोक कुमार के साथ ही लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जाएगा। तो इसमें उत्तर option D A B C तीनों है। मोहन बागान एथलेटिक क्लब की बात करें तो इसकी स्थापना 15 अगस्त अट्ठारह सौ नवासी को हुई थी और ये क्लब कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे infra business leader of the year 2020 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं वेद प्रकाश दुदेजा, राकेश मेहता, अरुण मित्तल, अजीत बहल। तो रेल भूमि विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष वेद प्रकाश दुदेजा को हाल ही में 2020 के लिए प्रतिष्ठित infra business leader of the year 2020 पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए वेद प्रकाश दुदेजा सही है। ये rail infra and mobility business digital award द्वारा सम्मानित किया गया है। रेल मंत्रालय के तहत एक वैधानिक प्राधिकरण है जो वाणिज्यिक उपयोग के लिए खाली रेलवे भूमि के विकास के लिए ये पुरस्कार दिया जाता है। फोर्थ क्वेश्चन है, बर्मिंघम 2022 के राष्ट्रमंडल खेलों की मेज़बानी किस प्रसारण कंपनी को दी गई है? ऑप्शंस हैं Star Sports, U nine, Sunset plus wine और सेट लाइव।
दुनिया की अग्रणी खेल प्रसारण कंपनी सनसेट प्लस वाइन को बर्मिंघम 2022 कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए मेजबानी दी गई है। सनसेट प्लस वाइन ये एक प्रसारण कंपनी है। तो इसमें उत्तर option C Sunset plus wine सही है। अगला प्रश्न है 2020 विश्व युवा कौशल दिवस का थीम क्या है? ऑप्शंस हैं skill for a resilient youth, skill for a transform education, skill for a help for humanity और स्किल फॉर न्यू टेक्नोलॉजी। विश्व युवा कौशल दिवस हर साल 15 जुलाई को मनाया जाता है। ये दिवस जागरूकता फैलाने, तकनीकी, वैश्विक शिक्षा, नए कौशल का विकास और वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। 2020 वर्ल्ड यूथ स्किल डे का थीम है skill for a resilient youth. तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का एकमात्र गोल्डन बाघ कहाँ देखा गया है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, गुजरात, असम और पश्चिम बंगाल। तो अभी हाल ही में असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में एक सुनहरा बाघ देखा गया है। इस बाघ की तस्वीर म्यूरस हेंड्रे द्वारा ली गई थी, जिसे भारतीय वन सेवा के अधिकारी परवीन कासवान ने साझा किया है। परवीन कासवान के अनुसार 21वीं सदी में पाए जाने वाला ये एकमात्र गोल्डन टाइगर है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी असम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश मौसम और जलवायु के अध्ययन के लिए मंगल ग्रह पे एक उपग्रह भेज रहा है? ऑप्शंस है इजरायल, संयुक्त अरब अमीरात, अमेरिका और भारत। संयुक्त अरब अमीरात मंगल ग्रह के मौसम और जलवायु के अध्ययन करने के लिए जल्द ही एक उपग्रह भेजने की तैयारी कर रहा है। इसका वजन एक दशमलव तीन टन और इसका नाम होप है। इस उपग्रह को जापान के तनेगाशिमा स्पेस पोर्ट से एच टू ए रॉकेट के जरिए लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बास्टिल दिवस का संबंध किस देश से है? ऑप्शंस है जर्मनी, फ्रांस, जापान और यूएसए। बास्टिल दिवस का संबंध फ्रांस से है, जिसे फ्रेंच नेशनल डे के रूप में भी मनाया जाता है। फ्रांसीसी कवि और दार्शनिक वाल्टेयर को फ्रांस के शाही परिवार के खिलाफ बोलने के लिए बास्टिल के किले में कैद कर दिया गया था। इसके जवाब में 14 जुलाई सन सत्रह सौ नवासी को फ्रांस की जनता ने बास्टिल के किले को ध्वस्त कर दिया, जिससे फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत मानी जाती है। नौवां प्रश्न है, केर पूजा का संबंध किस राज्य से है? ऑप्शंस हैं असम, त्रिपुरा, मणिपुर और सिक्किम। केर पूजा का संबंध त्रिपुरा से है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी त्रिपुरा सही है। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देव हैं और गवर्नर रमेश बैस हैं। आखिरी क्वेश्चन है, भारत ने किस देश को वार्षिक मालाबार नौसैनिक अभ्यास में शामिल करने के लिए निर्णय लिया है? ऑप्शंस हैं ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, श्रीलंका और अफगानिस्तान। मालाबार नौसैनिक अभ्यास में तीन देश शामिल होते हैं, जिसमें भारत, अमेरिका और जापान हैं। इस बार ऑस्ट्रेलिया को भारत ने मालाबार एक्सरसाइज में आमंत्रित किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया सही है। तो ये थे आज के important question. So thanks for watching this video. Please like.